Hello everyone, welcome to my channel. आज हम पढ़ेंगे the hollow of the three hills. ये एक शॉर्ट स्टोरी है जो कि नथेनियल हॉथोर्न द्वारा लिखी गई थी। सो, इसमें कहानी है एक बहुत ही ब्यूटीफुल यंग वुमेन की जिसका पास्ट बहुत ही ज़्यादा भद्दा और शेमफुल पास्ट होता है और वो काफ़ी ज़्यादा परेशान होती है अपने पास्ट को लेके। तो हम अपनी जो स्टोरी है शुरू करते हैं। तो इस स्टोरी में हमारी दो कैरेक्टर्स हैं, एक यंग और बहुत ही खूबसूरत वुमेन जो बहुत ही प्यारी और ब्यूटीफुल दिखाई गई है, जिसके खूबसूरत सा फेयर स्किन होती है और मतलब इस तरह से दिखाई गई है जैसे एक फूल, खिला हुआ फूल नहीं होता जो बिल्कुल अपने जवानी में होता है, वो उसी तरीके से उसे दिखाया गया है। और जो दूसरी तरफ जो सेकेंड कैरेक्टर है वो है एक औरत, एक विच, एक चुड़ैल, एक जादूगरनी जो बहुत घिनौनी, बहुत गंदी, बहुत डरावनी होती है और उसके पास सुपर नेचुरल पावर होते हैं और बहुत ज़्यादा ईविल और बुरी होती है। सो, होता क्या है, हमारी कहानी शुरू होती है जिसमें जो दो लोग हैं, यानी ये यंग वुमेन, ये यंग ब्यूटीफुल वुमेन और ये जो हमारी विच होती है, ये बूढ़ी सी विच, घिनौनी सी विच, ये मिलती है। और ये कहाँ मिलते हैं, एक तीन पहाड़ियाँ होती हैं, तीन पहाड़ियों के बीच में एक केव होता है, एक तरह की गुफा सी होती है, खोखली सी जगह होती है, तो ये वहाँ पे मिलते हैं। तो जो पहले दिखाया जाता है कि जो पहली जो खूबसूरत सी वुमेन होती है, खूबसूरत तो होती है, यंग भी होती है, इतनी खूबसूरत होती है कि तारीफ़ों के पुल हैं इसमें, लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा परेशान होती है। और जो सेकंड औरत जो मिलती है वो है कि एक अजीब सी औरत जो काफ़ी बूढ़ी होती है, सुपर नेचुरल पावर होती है और मतलब ऑर्डिनरी वो बिल्कुल भी नहीं लगती है। तो इन हिल्स में जो है बहुत ज़्यादा सूखे पेड़ होते हैं, पत्ते होते हैं, नेचर तो बहुत अच्छा दिखाया गया है, लेकिन जो है काफ़ी सारा सूखा होता है, मतलब बिल्कुल लाइफ बिल्कुल सब कुछ सड़ा गला रखा होता है। और उसके जो केव होता है, वो जो खोखली जो घाटी या खोखली जो गुफा होती है, उसमें जो है हॉलो जो कहते हैं, इसमें इसमें स्टोरी में यूज़ हुआ है हॉलो। तो उस हॉलो में क्या होता है, पेड़ वेड़ भी होते हैं, सूखी घास होती है, उसके पास एक स्टेगनेंट पूल भी होता है, ग्रीन कलर का तालाब होता है जो काफ़ी बदबू मारता है। तो पुराने किस्सों के अनुसार है, मानव एक अफवाहें थी, ये जो अफवाहें उड़ती हैं कि मतलब पहले ज़माने में ये जो जगह थी काफ़ी ईविल थी, यानी यहाँ पे बुरी ताकतों का आना जाना था और वो लोग जो जिन्हें कुछ बुरी काम कराने होते थे, कुछ जादू वगैरह करना होता था, तो वो लोग जो बुरी ताकतें थी यहाँ रात में आके मिलती थी और वो जो पूल का जो ग्रीन पूल का पानी है वो उस पानी को इस्तेमाल करके कुछ अजीब अजीब चीज़ें करती थी और बुरी ईविल चीज़ें करती थी। अब जो बूढ़ी औरत होती है, अब हम देखेंगे कि वो जो यंग वुमेन है वो क्यों मिलने आई है इस बूढ़ी इस बूढ़ी चुड़ैल से। तो जो बूढ़ी चुड़ैल होती है वो पूछती है यंग वुमेन से कि कहती है कि थोड़ा जल्दी जल्दी बोलो क्योंकि जो हमारी मीटिंग है वो सिर्फ एक घंटे की होने वाली है, क्योंकि जो समय होता है ये शाम का समय होता है, ठीक है, सूरज ढल चुका होता है। तो जो यंग वुमेन होती है वो बताती है कि जो मैं थी, मैंने जो था अपने परिवार वालों को मैंने छोड़ा था, सब कुछ करा था। ये जगह जो है मेरे लिए काफ़ी सी नई सी है और पर उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। वो बताती कि मैंने कुछ ऐसे काम करे थे अपनी ज़िंदगी में, कुछ सिन करे थे, कुछ फ़ैसले लिए थे जो मेरे लिए बहुत जो मेरे परिवार वालों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। एक तरह से सिन समझ सकते हैं वो, एक मैंने बहुत बड़े पाप किए थे जिससे मैं अभी मतलब मुझे अभी बुरा लग रहा है कि मुझे वो नहीं करने चाहिए थे, लेकिन वो मैंने किए और जिसकी वजह से मेरी जो फैमिली वाले हैं, जो मेरे फ्रेंड्स हैं, मतलब जो मेरे पेरेंट्स हैं, उन्होंने मेरे से हमेशा के लिए जो था नाता तोड़ दिया था, हमेशा के लिए। तो जो यंग वुमेन थी उसे बहुत दिल से, उसे बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा था कि उसने जो अपने, जो उसने काम किए हैं, जो उसने कर्म किए हैं, वो बहुत ही ज़्यादा बुरे किए हैं, लेकिन उसे अभी भी महसूस हो रहा था कि उसने बहुत गलत किया है, लेकिन अब उसके पास कोई पछतावा नहीं था। बस वो ये चाहती थी कि वो ये देखे कि अब वो क्योंकि अपनी फैमिली को छोड़ के आई है तो उसकी फैमिली उसके बगैर कैसे जी रही है, क्योंकि उसके माँ बाप ने उससे नाता तोड़ लिया है। तो वो जो जादूगरनी है वो कहती है कि ठीक है, जो भी तुम्हें इन्फॉर्मेशन चाहिए वो मेरे पास नहीं है, लेकिन वो मैं तुम्हारी जो विश है ये इन्फॉर्मेशन की मैं पूरी कर दूँगी, यानी मैं तुम्हारी जो ये विश है ये मैं ग्रांट करूँगी, मैं कहीं से भी तुम्हें पता लगा के दूँगी कि तुम्हारे जो पेरेंट्स हैं वो कैसे हैं। तो जो यंग वुमेन होती है वो अग्री करती है और वो कहती है, और वो अग्री करती है मतलब कि वो जो बूढ़ी, वो जो चुड़ैल थी वो इसे काम करके देगी, यानी वो जो बूढ़ी चुड़ैल है वो उसको सब कुछ बताएगी कि उसके पेरेंट्स अभी कैसे हैं, क्या कर रहे हैं, लेकिन उसके लिए उसे एक बहुत भारी कीमत चुकानी पड़ेगी, वो है उसे मौत। यानी जब वो ये सब चीज़ें जान लेगी तो जो यंग वुमेन है उसे मरना पड़ेगा, क्योंकि ये ही उसका प्राइज़ है। यानी उसे अगर देखना है कि उसके पेरेंट्स क्या कर रहे हैं, कैसे हैं, तो उसके बदले में, क्योंकि जब हम कोई भी ईविल चीज़ यूज़ करते हैं, ईविल पावर्स बहुत ज़्यादा खतरनाक होती हैं, क्योंकि किसी के पास्ट में देखना, किसी मतलब अभी फ्यूचर में मतलब साथ ही साथ देखना प्रेजेंट में कि वो क्या कर रहे हैं इस टाइम, ये ईविल, ये सारी बुरी ताकतों से ही पॉसिबल है। और उसके बदले में उसकी लड़की की जो थी यंग वुमेन की जान जानी थी, तो उसे पता था, लेकिन फिर भी उसने एक्सेप्ट किया कि ठीक है, मुझे बता दो कि मेरे पेरेंट्स अभी क्या कर, कैसे हैं, क्या कर रहे हैं मेरे पीछे, बस मैं जानना चाहती हूँ कि वो ठीक हों, और उसके बदले में अगर वो उसकी जान जाती है तो उसे वो मंजूर था। तो हुआ क्या, अब उसने कहा, जो वो बूढ़ी चुड़ैल थी उसने कहा ठीक है तुम मेरे ज़रा करीब आओ। तो उसने उस यंग वुमेन को अपने करीब बुलाया और जो यंग वुमेन, जो बूढ़ी विच थी वो बैठी और यंग वुमेन को बोला कि तुम जो है अपना जो सर है मेरे जो है गोद में रखो, ठीक है, इस तरह से झुका दो अपना सर। तो जो वो औरत थी, मतलब जो यंग वुमेन थी, बहुत ज़्यादा डर रही थी, बहुत ज़्यादा घबरा रखी थी, घबरा रही थी। उसे एक पल को तो उसका मन किया कि वो भाग जाए, लेकिन फिर उसने क्या किया, जो बूढ़ी उस चुड़ैल ने कहा उसे वैसा ही करना पड़ा। उसने जो यंग वुमेन थी उसने अपना सर उस बूढ़ी चुड़ैल की गोद में रखा और फिर जो बूढ़ी चुड़ैल थी उसने जो था अपना क्लोक, जो उसने लबादा या जो चोंगा पहना था उससे उसका सर जो था ढक दिया, मतलब उसको कवर कर दिया। वुमेन का जो हेड था पूरा कवर कर दिया अपनी ड्रेस से, ऐसा लग रहा था पूरा अंधेरा छा गया है। और जो जब जो उस यंग वुमेन का जो थोड़ा सा जो ड्रेस थी ना वो उस जो तालाब था, जो ग्रीन कलर का बदबूदार तालाब था, उसमें उसकी ड्रेस हल्की सी डिप हो गई। अब हुआ क्या, अब अंधेरा एकदम छा गया और जो वो बूढ़ी चुड़ैल थी वो कुछ प्रे करने लग गई और कुछ ज़ोर ज़ोर से मंत्र पढ़ने लग गई और उसकी आवाज़ के साथ साथ ही उसे अजीब सी आवाज़ें सुनाई देने लगी। यानी जो यंग वुमेन थी उसे उस बूढ़ी चुड़ैल की जो प्रे और प्रार्थना जो वो मंत्र पढ़ रही थी उसके अलावा भी उसे अजीब सी आवाज़ें सुनाई देने लग गई थी। और जैसे कि जैसे किसी की जैसे कि घड़ी की टिक टिक की आवाज़ और बहुत अजीब अजीब लोगों की आवाज़ और जैसे लग रहा था कि और तेज़ तेज़ होती जा रही थी ऐसी आवाज़। और एक पल को उसे लगा कि जो वो वुमेन है वो उठ के ना भाग खड़ी हो, लेकिन उसे बहुत डर भी लग रहा था। ठीक है, तब तक वो सारी आवाज़ें आ रही थी, उन्हीं आवाज़ों के बीच से फिर दो लोगों की आवाज़ें आने लगी, यानी वो सारी आवाज़ें बंद हो गई और फिर दो लोगों की आवाज़ें आने लगी, एक औरत और एक आदमी। वो दोनों मतलब वो पिक्चर मतलब वो दिख भी रहा था उन्हें कि मतलब ये चल रहा है और आवाज़ें भी आ रही थी। तो एक दो औरत मतलब दो आदमी लोग थे, यानी एक औरत थी और एक आदमी थे जो आग के पास बैठे हुए थे और वो बहुत ही दुखी मन से अपनी मिसिंग डॉटर के बारे में बात कर रहे थे, यानी उनकी खोई हुई डॉटर जिसने उनकी उनकी मतलब जिसने उनकी ज़िंदगी में बहुत ही ज़्यादा शर्मिंदगी लाई, यानी उन जो डॉटर थी जो भाग गई थी, जो मिस हो गई थी, जो खो गई थी, उसने उस डॉटर ने इन दोनों यानी ये पति पत्नी होंगे, दो वुमेन जो थे मैन और वुमेन, तो इनको बहुत ही ज़्यादा शर्मिंदगी की, इनका सर झुका दिया, उनको शेम दी बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो इसलिए वो बहुत ज़्यादा दुखी थे कि उस उस लड़की तो चली गई लेकिन उसके साथ उनके साथ क्या रह गई, शर्म रह गई। और अब वो वो इसलिए सोच रहे हैं कि अब उनको पूरी ज़िंदगी इसी शर्म के साथ गुजारनी पड़ेगी, जो उनकी शर्म, जो उनकी बेटी की वजह से उन लोगों का जो था सर झुक गया नीचे। और वो ये कहते हैं कि अब वो इस बूढ़े बालों को, यानी अब वो इस इतनी बूढ़े उम्र में ही सारा शर्म उठाते रहेंगे और इसी में ही उनकी कब्र में ही वो अब इतनी सारी शर्मनाक चीज़ों को लेके वो कब्र में उतरेंगे। यानी वो बहुत ज़्यादा दुखी थे कि उनकी बेटी की वजह से उनकी इज़्ज़त इतनी कम हो गई है। और और फिर एक और ट्रेजेडी के बारे में बात कर रहे थे कि जो उनकी ग्रैंड डॉटर थी, यानी उनकी जो पोती थी, वो भी अब मर चुकी है, ठीक है। और तभी वो ऐसे बात कर रहे थे अपनी बेटी के कि, कि उनकी बेटी ने उन्हें कितने दुख दिए और कितना शेम हुआ उनको, लेकिन फिर उनकी जो आवाज़ें थी वो सारी एकदम गायब हो गई, जैसे पत्तों की गड़गड़ाहट में और हवा की हवा की आवाज़ में वो सब गायब हो गई। अब जो वो बूढ़ी औरत थी वो मुस्कुराई और उसने कहा कि अच्छा लगता है ये जो बूढ़े कपल है इनका बहुत ही बुरा समय चल रहा है। तो जब ये बात उस चुड़ैल ने कही तो जो वो यंग वुमेन थी उसे और शर्मिंदगी हुई, क्योंकि उसे लगा कि अच्छा मेरे अलावा ये बूढ़ी औरत भी सब कुछ सुन सकती है। लेकिन खैर समय नहीं था बर्बाद करने के लिए। जो बूढ़ी औरत थी उसने कहा कि अभी तुम्हें और कुछ और भी सुनना है। उसने जो अपना लबादा था दोबारा से उस यंग वुमेन के सर पे पूरा कवर कर दिया और फिर से जो वो बूढ़ी चुड़ैल थी वो प्रेयर अपनी शुरू कर दी। इस बार जो थी आवाज़ें और ख़तरनाक आ रही थी, इस बार चीखें चिल्लाना और जो लव सॉन्ग्स होते हैं वो भी उस आवाज़ में आ रहे थे उस मंत्रों के साथ। या फ्यूनरल, जब किसी की मैयत, जब किसी की मौत होती है तो जो हिम्स गाए जाते हैं, जो चीज़ें पढ़ी जाती है उसकी भी आवाज़ आ रही थी। यानी इस सब शोर में फिर एक आवाज़ सुनाई दी एक सिंगल इंसान की, एक इंसान की, और वो बहुत ही ज़्यादा बोल रहा था अपनी वाइफ के बारे में, एक औरत के बारे में जिसने जो उन दोनों ने वादे किए थे, जो उन दोनों इन दोनों ने वादे किए थे वो वादे उसने तोड़े उस औरत ने, और वादे भी तोड़े, घर भी तोड़ा और उस आदमी का दिल भी तोड़ा। यानी जो वो आदमी था वो इस औरत, इस यंग वुमेन का हस्बैंड था, और वो बहुत ही ज़्यादा परेशान था क्योंकि वो अपनी वाइफ को बुरा भला कह रहा था और वो अपनी वाइफ से अब बहुत ज़्यादा नफ़रत करता है क्योंकि उस वाइफ ने, उसकी वाइफ ने उसे धोखा दे के वो आ गई थी और उसके सारे जो दिल था वो उसे बिल्कुल तोड़ दिया था। तो उसी के बाद फिर जो था अजीब सी अब अजीब से ज़ोर से एक हँसी सुनाई दी और फिर जो आवाज़ें थी, जो उस हस्बैंड की आवाज़ आ रही थी वो एकदम से गायब हो गई। अब जो बूढ़ी औरत जो वो जो चुड़ैल थी उसने उस यंग वुमेन से कहा कि क्या ऐसे घर में तुम्हें खुशी मिलती या फिर दुख मिलता? तो जो वुमेन थी उसने कहा कि हाँ खुशी तो मिलती लेकिन उसके साथ मुझे दुख भी मिलता। तो जो अब वो बूढ़ी औरत, वो जो चुड़ैल थी उसने कहा चलो एक और आखिरी आवाज़ तुम्हें सुननी है, इसके बाद जो था सूरज ढल जाएगा, यानी सूरज बिल्कुल आखिर में अंधेरा छा जाएगा सब जगह। और इससे कहने का ये मतलब था कि आखिर बार तुम ये एक और आवाज़ सुन लो जो जिस किसी भी इम्पोर्टेंट इंसान की होगी, इसके बाद तुम्हें मौत आएगी, क्योंकि इसका वादा था, क्योंकि अगर उसे ये सब चाहिए तो मौत आनी है उसको, क्योंकि इसके बदले उसकी जो मौत थी, ठीक है, सब देखने के बदले उस औरत को मरना था। तो अब क्या हुआ, जब दोबारा से जो उस औरत ने अपना सर उसकी गोद में रखा और उस औरत ने फिर से अपना जो चुड़ैल ने अपना लबादा उसके सर के आसपास कवर कर दिया, अंधेरा छा गया। फिर से उस बूढ़ी औरत ने मंत्र पढ़ने शुरू करे और फिर से अजीब अजीब तरह की अंधी अजीब सी आवाज़ें सुनाई देने लग गई, जिससे उसका दिल बहुत ज़्यादा डर गया। अजीब सी आवाज़ें सुनाने के साथ साथ उसमें अब आवाज़ आई एक बेल की, ठीक है, जो कि बेल जा रही थी। तो देखा कि वहाँ पे जो है कमरा है, वहाँ पे बहुत सारे मोर्नर्स हैं, यानी जो मातम मनाने वाले लोग बैठे हैं, हैं और मातम मनाने वाले लोग सारे बैठे हैं और वहाँ पे कॉफिन भी रखा हुआ है और जो प्रीस्ट है वो भी कुछ जो मंत्र वगैरह हल्के हल्के पढ़ रहा है जब कोई मरता है। और जो मोर्नर्स थे, जो मातम मनाने वाले लोग थे, वो ज़्यादा ज़ोर से नहीं बोल रहे थे, लेकिन जो विस्पर, जो हल्की हल्की वो बातें कर रहे थे, ये सुनाई दे रहा था कि जो औरत, औरत के बारे में वो बात कर रहे थे, वो औरत के बारे में बात कर रहे थे कि इस औरत ने अपनी फैमिली छोड़ी, ठीक है, अपने हस्बैंड का जो ट्रस्ट था, अपना हस्बैंड का ट्रस्ट तोड़ा, उसका दिल तोड़ा और इतना ज़्यादा गुनाह किए और अपने बच्चे को भी वो मरता हुआ छोड़ के चली गई। यानी जो बच्चा था, यानी अब जो डेथ, यानी जो जिस जिस इंसान की डेथ थी या जिस इंसान की मैयत हो रही थी, यानी जिस इंसान जो मर चुका था, वो उस औरत की बच्ची थी, ठीक है, डॉटर थी। यानी वो जो हस्बैंड, उसका जो हस्बैंड भी छोड़ दिया और उसने अपने पीछे एक बीमार, यानी जो उसकी डॉटर थी वो काफ़ी दिनों से बीमार थी, लेकिन ये यंग जो ब्यूटीफुल औरत थी उसने अपनी बच्ची को बीमार छोड़ के आ गई थी। तो वो देखना चाहती थी कि उसकी बच्ची कैसी है। जब वो दिखती है तो होता क्या है, बच्ची तो नहीं दिखती, क्या दिखता है उसका कफन, उसकी मैयत, यानी उसकी डेड बॉडी, यानी वो कॉफिन में होती है, वो मर चुकी है बेटी भी अब।
ज़िंदा नहीं रही। तो सब लोग किसको बुरा कह रहे हैं? उस औरत को बुरा कह रहे हैं जिसने अपनी पेरेंट्स को छोड़ा, जिसने अपने हस्बैंड को छोड़ा, जिसने अपनी बीमार बच्ची को छोड़ा, जो कि अब बीमार भी नहीं, अब वो इस दुनिया से चली गई है। तो फाइनल क्या था, अब वो जो उनकी आवाज़ें थी सब गायब हो गई और जो बूढ़ी औरत थी उसने जो था, उस चुड़ैल ने उस उस यंग वुमेन को उठाने की कोशिश करी, लेकिन वो उठ, उसने अपना सर उठाया नहीं। यानी फिर उसने क्या करा, जो चुड़ैल थी वो ज़ोर से हंसी और उसने कहा कि अच्छा जो ये चाहती थी वो हो गया। एक छोटे एक घंटे के स्पोर्ट था ये, ठीक है, एक घंटे का स्पोर्ट था और इसने एक घंटे का स्पोर्ट्स अब मज़े से मतलब एक घंटे का एंटरटेनमेंट कर लिया और अब इसके क्या भुगतना पड़ा, उसको मौत भुगतनी पड़ी। यानी इस स्टोरी से हम ये समझते हैं कि जो ये औरत थी, ये जो यंग वुमेन थी, ये बिल्कुल भी इसने कुछ केयर नहीं करी अपने परिवार वालों की, अपने घर वालों की। एक तरह से वो क्या थी, बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा डरपोक थी, कावर्ड थी, क्योंकि उसने क्या करा, उन, उसने अपने घर वालों की, उसने जो भी गलतियाँ करी थी, अगर वो शायद मुड़ के वापस जाती, उनसे माफ़ी मांगती तो शायद वो माफ़ कर देते, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। उसने क्या करा, अपनी ज़िंदगी दे दी, ठीक है, उसने सफ़र किया, लेकिन उसने क्या किया एट the end, अगर वो शायद वापस जाती तो कुछ हो जाता। और ऑल्सो उसने अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर दी, यानी अब उसने मरना पसंद करा, लेकिन उसने मरना पसंद करा इस एवज में कि उसको अपने घर वाले देखने को मिल जाएं एक घंटे में कि वो क्या, कैसे कैसे, उसके पेरेंट्स कैसे, उसका हस्बैंड कैसा है, उसकी बेटी कैसी है। इससे बेहतर होता कि अगर वो वहाँ पे वापस चली जाती तो उसे सब वो, वो लोग भी मिल जाते, उनका वो दुख भी बांटती और उसे वो लोग सब मिल जाते, उसे भी मरना नहीं पड़ता। लेकिन उसने क्या चुना कि उसने बस ये चुना कि मैं अब इस पेन और सफरिंग को मैं बर्दाश्त नहीं कर पा रही हूँ, जो मैंने किया पश्चाताप वो कर, वो उसे मतलब उसे दिल से फील होता था, लेकिन फिर भी वो मुड़ के वापस नहीं करी। और आखिर में उसने वो मतलब पश्चाताप, उसने जो गुनाह किए थे, I think उसकी सज़ा उसे एट the end मिली और उसने बहुत ही हैवी प्राइस पे, पे किया। उसके घर वाले तो सफ़र कर रहे थे और उस, उसको भी एट the end सफ़र करना पड़ा। यानी अगर हम प्रॉब्लम से अगर हम भागते हैं तो प्रॉब्लम्स हमारा पीछा नहीं छोड़ देती, हमें उसका साथ देना पड़ता है। एट the end problems से वो भागी, लेकिन प्रॉब्लम्स ख़त्म नहीं हुई, आखिर में उसे अपनी जान देनी पड़ी। I hope आपके लिए ये स्टोरी हेल्पफुल रही हो, आपको अच्छे से समझ में आई हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, स्टोरी समझ में आई हो तो आप शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट्स करके बताएं आपको कैसी लगी, और अगर आप चाहते हैं कि मैं कोई और वीडियोज़ बनाऊँ तो आप कमेंट्स में मुझे बताएँ। Thanks for watching.